हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम दिवाली के नाश्ते के लिए इंस्टेंट कुरकुरी चकली, aloo ki chakli बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी सी, एक बार बनाकर महीने तक स्टोर कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसी ही नई रेसिपी के लिए प्लीज़ आप बेल आइकॉन बटन को प्रेस करें। तो चलिए बनाते हैं। तो मिक्सचर जार ले लेंगे। पहले हम एक आलू का पेस्ट बनाना है, उसके लिए हम तीन से चार छोटे अदरक के टुकड़े, एक इंच अदरक के टुकड़े ले लीजिए। उसमें हम दो से तीन हरी मिर्च मैंने फिक्की ली है। अगर आपको तीखा बनाना है तो डार्क वाली, तो तीखी वाली भी हरी मिर्ची ले सकते हो। अभी उसमें हम दो उबले हुए आलू, मीडियम आलू उबाल लीजिए और उसके छिलके निकाल के उसके टुकड़े करके हम इसे मिक्सचर जार में डाल देंगे। साथ में हम एक चौथाई कप जितना पानी डाल के उसका बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। तो एकदम स्मूथ पेस्ट हमें बनाकर रेडी कर लेना है। तो ऐसा पेस्ट मैंने बनाकर रेडी कर लिया। यही पेस्ट से हम आटा लगाएंगे। उससे पहले हम सारी सामग्रियां चकली के लिए एक बोल में रेडी कर लेंगे। तो एक बोल ले लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रख देंगे। उसमें हम दो कप चावल का आटा ले लेंगे। चावल के आटे से जो इंस्टेंट हमारी चकली बनेगी वो बहुत ही कुरकुरी सी बनेगी। साथ में हम एक कप बेसन डालेंगे। बेसन से चकली जो है वो खस्ता भी बनेगी और चकली का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया सा आएगा। और इसे हम अच्छे से छान लेंगे। बेसन में गुठलियाँ रहती है, इसलिए आप उसको छान के ही लीजिए। तो मैंने अच्छे से छान लिया। इसमें बहुत मसाले नहीं पड़ेंगे, सिंपल से हम उसमें ये अजवाई, तो दो टीस्पून जितनी अजवाई मसल के डालेंगे। तीन से चार टेबलस्पून जितना हम तिल डाल देंगे, सफ़ेद वाले तिल, और दो टीस्पून जितना नमक डालेंगे। तो जो आलू का पेस्ट बनाया है उसके हिसाब से भी हम नमक अभी डाल देंगे। तो बहुत ही सिंपल सा है, उसमें ना ही बहुत मसाले पड़ेंगे, पर खाने में ये बहुत ही चटपटी टेस्टी सी बनेगी। अच्छे से सारी सामग्रियों को मिक्स कर देंगे और उसमें अभी हम मोयन देंगे। मोयन के लिए इधर हम ये जो चकली है वो बटर से बना रहे हैं। घी या तेल ना यूज़ करें, बटर से ये चकली का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया सा आएगा। अभी हम उसमें ढाई टेबलस्पून जितना बटर डालेंगे। अमूल का जो साल्टेड बटर आता है वही मैंने लिया है।
और Butter को आटे के साथ अच्छे से क्रम्बल जैसा, तो हम एकदम अच्छे से Butter को पूरे आटे के साथ मिक्स करेंगे ताकि चकली है वो हमारी एकदम खस्ता बने। तो इधर आप जब Butter डालें, Butter को अच्छे से मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। और अभी आटा लगाने के लिए जो हमने आलू का पेस्ट बनाया है, प्योरे बनाया है, वो थोड़ा-थोड़ा डाल के सॉफ्ट रोटी जैसा आटा लगाना है। तो इधर मैंने एकदम परफेक्ट रेशियो लिया है, तो मुझे ऊपर से पानी भी नहीं डालने की ज़रूरत पड़ी है। तो आप थोड़ा-थोड़ा ये पेस्ट डालें, अगर आपको लगे कि आटा ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है तो आप पेस्ट थोड़ा बचने दीजिए, पर इधर अगर ये मेजरमेंट से आप लोगे तो बिल्कुल आपका आलू का पेस्ट नहीं बचेगा, एकदम परफेक्ट सा ऐसा सॉफ्ट आटा मैंने लगा लिया है। आटे को थोड़ा अच्छे से मैंने मसल लिया और आप देख सकते हो रोटी जैसा ये सॉफ्ट है। उसमें से अभी हम ऐसे मीडियम बड़ी लोइया करके उसका रोल कर लेंगे। तो इसे हम जो हमारा चकली मेकर होगा उसमें हम भरेंगे। मैंने इधर चकली की रिंग फिट करके, मेरे पास चकली मेकर है ऐसा, उसे हम तेल से पहले अंदर से ऐसे ग्रीस कर लेंगे। तो चकली की जो रिंग है उसे भी मैंने ग्रीस कर लिया, उसे हम ऐसे फिट कर देंगे। आपके पास जो भी चकली मेकर है आप यूज़ कर सकते हो, मेरे पास ये वाला है तो मैंने ये लिया है। अभी जो चकली का आटा है वो हम डाल देंगे और अच्छे से प्रेस करके हम इसे भर देंगे। अगर ज़्यादा लगे तो ज़्यादा भी आप ऐसे डाल दीजिए। उसे पैक कर देंगे और अभी हम चकली बनाएंगे। इस तरीके से आटा रेडी होगा तो ना ही आपकी चकली टूटेगी और ना ही फ्राई करते टाइम बिखरेगी, एकदम परफेक्ट सी आपकी चकली बनके रेडी हो जाएगी। अभी मैंने Butter पेपर ले लिया, आप चाहे तो प्लास्टिक या कोई प्लेट भी ले सकते हो। Butter पेपर पर एक साथ में जितनी बनती है उतनी मैं बना लूँगी। तो अंदर से बाहर आते हुए तीन राउंड आप घुमा लीजिए, क्योंकि हमें सारी चकलियों का शेप एक जैसा चाहिए। तो आप हर एक चकली जब ऐसे बनाए तब तीन बार अंदर से बाहर आते हुए उसे ऐसा शेप दे। जब तीसरा राउंड ख़त्म हो जाए आप उसे ऐसे थोड़ा हल्का ऐसे तोड़ दीजिए और उसे चिपका दे। तो ये चिपकाना है वो भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जब आप फ्राई करोगे तो चकली है वो तेल में बिखर जाएगी, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो मैं सारी एक साथ चकरियाँ है वो बना लूँगी। तो थोड़ी-थोड़ी हम बनाते जाएंगे साइड में, तब तक दूसरी है हमारी फ्राई होती जाएंगी। तो एक साथ मेरी इतनी बनके रेडी हो गई है और मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल एक बार गरम हो जाए, गैस की फ्लेम मीडियम रखें और चकली को आपको ऐसे उठाना है, हल्का आप पेपर को ऊपर कर दीजिए।
और हाथ पे आप चकली को ऐसे ले लीजिए और उसे तेल में ड्रॉप कर दीजिए। तो एकदम आपको जेंटली चकली को हाथ में लेना है ताकि वो टूटे नहीं। तेल गरम होगा, मीडियम फ्लेम होगा, इसलिए चकली आपकी बहुत ही अच्छे से फ्राई होके रेडी होगी। तो एक साथ जितनी चकली आती है उतनी मैंने डाल दी है। गैस की फ्लेम मीडियम करके मैंने दो मिनट के लिए इसे फ्राई किया। दो मिनट के बाद हम उसकी साइड चेंज करेंगे और वापस हम इसे दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। दो मिनट के बाद आप देखोगे तो तकरीबन चार मिनट में एक टाइम की चकली आपकी फ्राई होके रेडी होगी और आप देख सकते हो तो ये हमारा एक बैच फ्राई होके रेडी हो गया। तो मुझे 10 मिनट लगे आटा लगाने से लेके, आलू की पेस्ट करने से लेके और हमारी चकली फ्राई होने के लिए। तो बहुत ही क्रिस्पी सी ये बनेगी। ये जो चकली है इसमें बिल्कुल तेल नहीं रहेगा और खाने में एकदम खस्ता क्रिस्पी बनती है। इसे आप किचन पेपर पर निकालें और इसे ठंडा करें। और इसी तरीके से सारी जो चकली हमारी है उसे हम गरम तेल में डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करके रेडी कर लेंगे। ये रेसिपी से तकरीबन एक किलो आसपास आपकी चकली बनके तैयार हो जाएगी। अगर आपने कभी इस तरीके से आलू की कुरकुरी चकली बनाकर ट्राई नहीं किया तो इसे एक बार ट्राई करें। खस्ता खाने में आलू की वजह से आपको ये बहुत ही टेस्टी सी लगेगी। और ये जो चकली है उसमें आपको ध्यान रखना है कि आप मोयन जो दे Butter का वो अच्छे से दे और आटा आप सॉफ्ट रोटी जैसा लगाए ताकि आपकी चकली बनाने में भी आसान रहेगी और टूटेगी भी नहीं। और जब आप उसका शेप दे तो एंड में चिपकाना ना भूले, तो ये बिल्कुल बिखरेगी नहीं। तो दिवाली के नाश्ते के लिए या रूटीन के नाश्ते के लिए आलू की ये कुरकुरी चकली के रेसिपी एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.